Hello friends, this is Rahul. Welcome back to CADStyler's AutoCAD tutorial series. So friends, आज हमारी AutoCAD 3D के अंदर सेकंड एक्सरसाइज है। सो सेकंड एक्सरसाइज है कि हमारी हम पिस्टन बना के देखेंगे आज। सो पिस्टन इमेज किस तरह से है, ये है हमारा पिस्टन। ओके, तो इसे हम आज बना के देखेंगे किस तरह से हम इसे बनाते हैं। पिछली वाली ड्राइंग के अंदर हमारे पास ओरिजिनल पार्ट भी हमें दे रखा था यहाँ पे, बट यहाँ पे हमें ओरिजिनल पार्ट नहीं दे रखा है। सो हमें ये इमेजिन करना पड़ेगा कि एक्चुअली में पार्ट किस तरह से दिखता है। ओके, अगर मैं इसे बनाऊंगा तो एक्चुअली में पार्ट दिखेगा कैसे, तो उसे देखने का, उसे इमेजिन करने का और उसकी इमेज बनाने का तरीका क्या है। देखिए, ड्राइंग को पढ़ना सबसे ज़रूरी है। ड्राइंग पढ़ के उसकी एक प्रोफाइल आपके दिमाग में बन जानी चाहिए कि जैसे हमारे पास ये सेक्शन व्यू दिखाई दे रहा है, ये जो लाइंस आ रही है आपके पास, इसको कहते हैं हैचिंग। सो जब ये हैचिंग आती है it means ये मेरा सेक्शन व्यू है और ये मेरा फ्रंट व्यू है। ओके, यहाँ इसको मैं साइड व्यू भी बोल सकता हूँ। सो ये कंप्लीट ऑब्जेक्ट का मैंने सेक्शन व्यू यहाँ पे ले रखा है। ओके, सो एक्चुअल में पार्ट मेरा जो दिखेगा वो एक साइड से, साइड व्यू से या फ्रंट व्यू से इस तरह से दिखेगा। तो टॉप से इस तरह से दिखेगा क्योंकि ये पिस्टन बिल्कुल राउंड शेप में है। तो इस तरह से मेरे पास ये डाया कितना दे रखा है, 93 दे रखा है। बाकी डायमेंशंस देख लेते हैं। देखिए मेरे पास क्या क्या दे रखा है। ये मेरे पास टीथ दे रखे हैं, थ्रेड्स दे रखे हैं, इसको थ्रेड्स बोल दो, टीथ बोल दो, कुछ भी बोल दो। इसके अंदर मेरी रिंग्स जाएंगी। तो ये हमारे टीथ हैं, इसकी डायमेंशंस कुछ यहाँ दे रखी है, कुछ यहाँ दे रखी है। तो ऑलमोस्ट डायमेंशंस जो है इन दो डायग्राम में आपको मिल जाएंगी। थर्ड जो है मेरे पास ये टॉप व्यू दे रखा है, इसमें सिर्फ डाया दे रखे हैं मुझे। ओके, सो मैं क्या करूंगा, यहाँ से अभी ड्राइंग को पढ़ लेता हूँ, ड्राइंग बनानी कैसे मुझे। देखिए अब ये है राउंड शेप में, तो मैं अगर इसको यहाँ से हाफ बना दूंगा तो ये रिवॉल्व हो जाएगा, तो एक पार्ट मेरा कंप्लीट हो जाएगा। ओके, सो उसके बाद जैसे ही मेरे पास ये सी सेक्शन आ रहा है, अगर सी सेक्शन देखूं तो ये मेरी जो सर्कल है ये कट हुए हैं साइड से, यहाँ से। तो यहाँ से अगर मैं इसको काटूंगा तो ये सी सेक्शन मेरा साइड व्यू से दिखाई देगा। ठीक है, सो सबसे पहले मुझे क्या करना है, यहाँ पे ये हाफ सेक्शन बना लेना है। मुझे ये चीज़ नहीं बनानी, ये चीज़ कट होगी मेरी। ये चीज़ क्यों नहीं बनेगी अभी, because आप देखिए ये सिर्फ एक साइड से है, ये जो कटिंग आपकी है और ये जो एक्सट्रूड हुआ पड़ा है ये एक साइड से है, ये रिवॉल्व नहीं है। ठीक है, अगर आप इसको यहाँ से बना लोगे तो ये सारी की सारी इस तरह से कटिंग आएगी। मीन्स कि ये पार्ट यहाँ से भी ऐसे ही दिखाई देगा, ये पार्ट यहाँ से भी ऐसे ही दिखाई देगा। मतलब यहाँ पे दिखा रखा है सर्कल मेरे को, तो वो एक ही साइड से कटिंग हुई है उसकी, because इसके अंदर मेरी पिस्टन पिन जाएगी और उसके साथ मेरी कनेक्टिंग रॉड असेंबल होगी, तो वो एक ही साइड से रहेगा। ओके, रिवॉल्व नहीं होगा। सो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, अभी हाफ सेक्शन बना लूंगा इसको और उसको मैं रिवॉल्व कर दूंगा। तो हाफ सेक्शन में देख लेते हैं किस तरह से बनाना है। मेरे पास टोटल डाई कितना दे रखा है, 93, और अगर मैं देखूं एंड टू एंड तो 93 है। कैलकुलेट करके देख लेते हैं इसको।
मेरे पास यहाँ से लेकर यहाँ तक की वैल्यू कितनी 85 है। 85 प्लस ये जो टीथ आ रहा है इसकी विड्थ कितनी आ रही है? 4 mm आ रही है। तो 85 प्लस 4 89 प्लस इस साइड से भी अगर 4 कैलकुलेट करूंगा तो टोटल एंड टू एंड कितनी हो जाएगी? 93। इट मीन्स वो डाया बिल्कुल सही आ रहा है। Okay, so and to end जो मेरी वैल्यू है 93 है। सो हाफ वैल्यू कितनी हो जाएगी? 46.5। तो अगर मैं इसको ओरिजिन मान लूँ तो यहाँ से L enter zero comma zero at the rate forty six point five और इसकी हाइट कितनी आ रही है? यहाँ दे रखी है। यहाँ से लेकर यहाँ तक टोटल हाइट है मेरी 7 और ये बीच का जो स्लॉट आ रहा है इसकी हाइट कितनी दे रखी है मेरे पास? 2 एम एम। इट मीन्स मेरे पास ये वाला जो स्लॉट है इसकी हाइट कितनी है? 5 और यहाँ से इसकी हाइट 2 होगी तो टोटल ये कितना हो गया? 7 एम एम हो गया। ओके, सो ये जो डिस्टेंस दिखा रहा है ये आपको यहाँ तक का डिस्टेंस दिखा रहा है। ये देखो यहाँ तक सर्कल है ना मेरा, तो अगर मैं यहाँ से कटिंग करूंगा तो ये डिस्टेंस यहाँ से आ जाएगा। ऊपर से देखिए डिस्टेंस बिल्कुल कम आ रहा है तो यहाँ से बिल्कुल डिस्टेंस कम आ रहा है। ठीक है, यहाँ से भी आप इसे चेक कर सकते हो कि यहाँ से डिस्टेंस कितना कम आ रहा है और यहाँ से डिस्टेंस कितना ज्यादा आ रहा है। तो इट मीन्स ये एक साइड से कट हुआ है। ओके, और इसको बनाने के बाद यहाँ से मेरी लाइन आएगी एक 39 की और फिर उसके बाद मेरे पास 1 2 3 और 4 चार स्लॉट बनेंगे जिसकी डायमेंशंस यहाँ पे दे रखी हैं। अंदर वाले स्लॉट की मेरे को डायमेंशन दे रखी है 3 एम एम, उसकी हाइट 3 एम एम है और बाहर वाला जो स्लॉट है उसकी हाइट 2 एम एम है और विड्थ उसकी कॉमन है 4 एम एम। जितने भी टीथ आ रहे हैं उनकी विड्थ कितनी आ रही है? 4 एम एम आ रही है। ओके, सो इसको फटाफट बना के देखते हैं किस तरह से बनाना है। ओरिजिन से एल एंटर 0,0। सो यहाँ से मैं क्या कर रहा हूँ, न्यू ड्राइंग ओपन कर रहा हूँ, एल एंटर 0,0। मेरा सेकंड पॉइंट क्या था? 46.5 कोमा, अगर मैं इसे एस्केप करूंगा तो Z enter A enter apply करके देखते हैं। ये देखिए ये मेरी लाइन आ गई है। तो इसकी डायमेंशंस चेक कर लेते हैं। मैंने 3D में इसे ओपन किया हुआ है। 3D में आपको डायमेंशंस नहीं मिलेंगी, आप एनोटेशन में जाके डायमेंशंस फाइंड आउट कर सकते हैं। ओके, एल एंटर ये वाला पॉइंट आ जाएगा मेरे पास। तो इसकी डायमेंशन कितनी आ जाएगी? 46.5,0 और यहाँ से at the rate zero comma five, at the rate, at the rate क्यों लगा रहा हूँ, इंक्रीमेंट में लेके जा रहा हूँ। जिनको कोऑर्डिनेट्स क्लियर है वो जैसे मर्जी कर सकते हैं, वो कोई दिक्कत नहीं है। So at the rate minus इस साइड हो जाएगा four comma zero, at the rate ऊपर हाइट कितनी थी? 2 थी, तो ये कितना आ जाएगा? Zero comma two, at the rate four comma zero और at the rate zero comma thirty nine. ठीक है, तो फ्रेंड्स ये चीज आपकी बन गई है। अब इसके बाद क्या है मेरे पास, अब मुझे ये टीथ बनाने हैं। तो कितने टीथ है मेरे पास? एक है, दो है, तीन है और चार है। सो अंदर वाले स्लॉट की मेरी हाइट कितनी है? 3 एम एम है और बाहर वाले स्लॉट की मेरी 2 एम एम है। तो 3 और 2 और विड्थ कितनी है? 4 है। तो मैं इस तरह से इसे बना लूंगा, at the rate minus four comma zero, at the rate zero comma three, at the rate four comma zero, at the rate zero comma two, at the rate minus four comma zero, at the rate zero comma three, at the rate four comma zero, At the rate zero comma two, at the rate minus four comma zero, at the rate zero comma three. अभी कितने स्लॉट हो गए मेरे? वन और टू हो गए। थर्ड मेरा स्लॉट बन रहा है, तो at the rate four comma zero, at the rate zero comma two, at the rate minus four comma zero, at the rate zero comma three, one two three, और ये लास्ट स्लॉट है मेरा अभी at the rate four comma zero और at the rate zero comma two. So आप देखिए यहाँ पे एक आर्क भी दे रखी है आपको, तो आर्क का रेडियस कितना दे रखा है मेरे पास? 189। रेडियस कितना है? 189। सो मुझे दो पॉइंट्स चाहिए आर्क बनाने के लिए। अगर मैं ये हाफ ले लूंगा तो सही नहीं बनेगा। ओके, मुझे एंड पॉइंट तक जाना ही पड़ेगा। सो यहाँ से मैं उसको ट्रिम कर लूंगा हाफ, उसको फिर रिवॉल्व कर लूंगा। सो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक की लेंथ लेनी पड़ेगी। तो लेंथ कितनी है? 93। तो at the rate minus ninety three comma zero. So ये देख लीजिए आपके पास ये लेंथ भी आ गई है। अब इसके बाद क्या करेंगे, ये आर्क बना लेते हैं। ये वाली आर्क कितना रेडियस दे रखा है? 189। सो होम में जाएंगे, स्केचिंग टूल्स में आपके पास आर्क दे रखी है, स्टार्ट एंड रेडियस वाली आर्क सबसे ज़्यादा यूज होती है और यहाँ पे भी यही वाली आर्क यूज होगी। तो आप देख लीजिए एंड पॉइंट्स आपके पास फाइंड आउट हो रहे हैं, तो इसे पिक कीजिए, सेकेंड एंड पॉइंट पिक कीजिए और रेडियस कितना है? 189। सो आप देख लीजिए ये आर्क आपकी कंप्लीट हो गई है। सो सेंटर से एक लाइन ले लेते हैं zero comma zero, zero comma hundred और इसे मैं हाफ ट्रिम कर दूंगा, ये भी ट्रिम हो जाएगा और जो मुझे नहीं चाहिए वो इरेज हो जाएगा। सो अब देखते हैं इसके बाद मुझे और क्या चाहिए। देखिए यहाँ पे यहाँ से लेकर यहाँ तक मेरी हाइट कितनी दे रखी है, 62 दे रखी है। तो मैं इस लाइन को ऑफसेट कर लूँगा और उसके बाद मुझे ये भी लाइन चाहिए होगी जिसका डाया कितना दे रखा है 74, तो उसका हाफ करूँगा तो कितना हो जाएगा 37। It means मैं इस लाइन को भी यहाँ पे ऑफसेट कर लूँगा। तो ये लाइन और ये लाइन आ जाएगी, इसे मैं क्या करूँगा रिवॉल्व कर लूँगा। जो ये पार्ट है मेरा ये भी एक्सट्रूड है, जैसे ये कटिंग हुई है वैसे ही ये एक्सट्रूड हुआ है, तो मुझे इसको नहीं बनाना है अभी। सो इसके बाद क्या करेंगे, अभी ऑफसेट करेंगे। पहले मुझे 62 करना है इस लाइन को, then again offset 37 इस लाइन को। सो ट्रिम कर लेंगे जो मुझे नहीं चाहिए इस तरह से। Okay, E enter, select the object, जो मुझे नहीं चाहिए एक्स्ट्रा पार्ट है उसे इरेज भी कर दिया मैंने। अगेन ट्रिम अप्लाई करेंगे, ये ट्रिम हो गया, ये भी ट्रिम हो गया और मुझे ये पार्ट अभी रिवॉल्व करना है। सो, इसके बाद अभी क्या करेंगे हम, आप देखिए रिवॉल्व जब होगा तो उसके लिए मुझे ये एक पार्ट चाहिए।
बाकी जो कैड सॉफ्टवेयर हैं उसमें इसे ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बट AutoCAD के अंदर हमें ज्वाइन करना पड़ता है। So J enter, select hold object, enter, और अब आप ये देख सकते हैं इसे पॉलीलाइन में मैंने कन्वर्ट कर दिया है। सो, अभी हम इसे रिवॉल्व करेंगे, R E V enter, select the object, enter, और सेंटर लाइन इसे पिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये इसने रिवॉल्व करके दे दिया मुझे। ओके, सो इसे अब रोटेट करके देखते हैं किस तरह से हमें दिखता है ये। ये वायर फ्रेम में है अभी, तो मैं इसे कंसेप्चुअल व्यू में देख लेता हूँ। ओके, सो इस तरह से आपके पास ये ऑब्जेक्ट दिखेगा। अभी मुझे और भी बहुत कुछ करना है, कंप्लीट नहीं है अभी मेरा ये, मुझे अभी कटिंग करनी है और एक्सट्रूड भी करना है। ओके, सो piston एक्चुअल में जो दिखता है वो इस तरह से दिखता है। ये देखिए अंदर से होल है, इस तरह से एक्सट्रूड है। इसको मैं अगर रोटेट करके दिखाऊं आपको तो इस तरह से आपको ये दिखता है। इसका साइड व्यू अगर दिखाऊं मैं आपको, ये देखिए ये है इसका साइड व्यू, तो इस तरह से ये दिखता है। अगर मैं इसको साइड से कटिंग करूंगा तो इस तरह से दिखेगा, और बीच में से मेरे को होल करना है। और अगर मैं इसको रोटेट करके और भी दिखाऊं तो ये देखिए अंदर से ये एक्सट्रूड भी है, जिसके अंदर पिन जाएगी, फिर कनेक्टिंग रॉड इंसर्ट होगी। ओके, सो इस तरह से ये दिखता है। सो इसे अब मैं बना लेता हूँ। मुझे क्या करना है, टॉप प्लेन पे मैं दोबारा चले जाता हूँ। मुझे क्या करना है, अभी ये दो सर्कल लगाने हैं। अब ये दो सर्कल का मेन काम है, बाकी मेरा काम कंप्लीट हो चुका है। अभी इसमें क्या करना है, मुझे एक्सट्रूड करना है और कटिंग करनी है। ठीक है, सो यहाँ पे मेरे को दो सर्कल दे रखे हैं, एक दे रखा है डाया 36 का, एक डाया दे रखा है 22 का, और उनका डिस्टेंस बेस लाइन से सेंटर से कितना दे रखा है, 27। सो अगर मैं इसको ओरिजिन मान के चलूँ तो 0,27 पे मेरे सर्कल लग जाएंगे दोनों। सो मैं सेंटर पे सर्कल ले लेता हूँ, इसे टू डी वायर फ्रेम में ऑन कर लेता हूँ दोबारा से, ताकि आपको सर्कल भी क्लियरली दिख जाए। 0,27 सेंटर पॉइंट आ गया, डी एंटर करके 36 फिल कर देंगे तो एक सर्कल बन जाएगा। C enter at the rate 0,0 करेंगे तो अगेन डी एंटर करके 22 फिल करेंगे, दूसरा सर्कल भी बन जाएगा। ओके, सो अगर मैं इसे रोटेट करके दिखाऊं आपको तो ये बिल्कुल सेंटर भी बनेगा। अब क्वेश्चन ये है कि मुझे ये कटिंग किस तरह से करनी है और एक्सट्रूड किस तरह से करना है। सबसे बड़ा चैलेंज यही है। ओके, अगर आपको प्रॉब्लम आएगी तो उसका सोल्यूशन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ओके, आप इसको अगर खुद भी ट्राई करोगे तो आपको ये प्रॉब्लम आ भी सकती है। जिनकी बहुत ज़्यादा अच्छी प्रैक्टिस है तो वो इसे इजीली कर लेंगे, जो बिगनर्स हैं उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ से इसका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। ओके, सो अभी हम क्या करेंगे, देखिए ये मेरे पास क्या है, ये है इसका टॉप प्लेन, ठीक है। सो टॉप प्लेन है मेरे पास, एक्स वाई प्लेन है। मैं क्या करूंगा, इसका स्केच कॉपी कर दूंगा। जो इसका मेरा स्केच है वो इस साइड कॉपी कर दूंगा, इस साइड कॉपी कर दूंगा, दोनों साइड कॉपी कर दूंगा, इनसाइड और आउटसाइड, ताकि मैं इसे एक्सट्रूड करके सब्ट्रैक्ट कर सकूं और अंदर वाली साइड भी इसे एक्सट्रूड कर सकूं। सो मैं इसमें सब्ट्रैक्ट भी कर सकता हूँ, एक्सट्रूड भी कर सकता हूँ। सो मैं स्केच को क्या करूँगा, कॉपी करूँगा। बट कॉपी करने के लिए मुझे फेस सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है। फेस सिलेक्शन क्यों कह रहा हूँ मैं, क्योंकि देखिए मैं आपको इसे करके दिखाता हूँ। ये है मेरा टॉप प्लेन, तो इसे मैं नॉर्मल कर लेता हूँ। यहाँ से मैं क्या कर रहा हूँ, इसे थोड़ा सा हल्का सा रोटेट करूंगा। सो यहाँ से इसे कॉपी करके देखते हैं। C O enter, select the objects, enter, zero comma zero से मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ। आप देख लीजिए इस फेस पे जा रहा है। इसे ऑर्थो भी ऑन कर दीजिए तब भी इसी फेस पे जाएगा। तो अगर मुझे इस फेस पे लेके जाना हो तो मेरे पास क्या आ जाएंगे कोऑर्डिनेट्स, मूव में चेक कर लेता हूँ। इसको एक बार ट्राई कर लेते हैं। सो यहाँ से देखिए मेरी कटिंग जो है सर्कल की वो यहाँ से हो रही है। सो 85 के डाया से मेरी कटिंग हो रही है, तो मैं अगर हाफ वैल्यू देखूँ तो 85 का हाफ कितना हो जाएगा, 42.5। सो एक मुझे कॉपी करना है इसको 42.5 पे और माइनस 42.5 पे, और एक मेरे पास यहाँ पे एक्सट्रूड आ रहा है 74 के डाया से। ओके, तो 74 के डाया से मैं इसको एक्सट्रूड अगर करूं तो कितना हो जाएगा, हाफ कितना हो जाएगा, 37। सो it means मुझे दो कॉपी करनी है, 37 और 42.5 माइनस 37 और माइनस 42.5। सो ये इजीली बन जाएगा। ओके, सो मैं अगर इसे करूं सबसे पहले 37,0, तो आप देख लीजिए ये आपका स्केच जो है किस साइड चला गया, उस साइड चला गया। मीन्स कि ये आपका फेस सिलेक्शन सही नहीं था। ओके, सो इस तरह से फ्रेंड्स आपने क्या करना है, अभी जैसे मेरे पास ये फेस आ रहा है तो इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में फेस आ रहा है, सो मैं इसका बॉटम फेस सिलेक्ट कर लूँगा। इसे हम रोटेट कर लेते हैं, बॉडी स्ट्रेट हो जाएगी। सो इसे रोटेट करके देखेंगे तो ये फेस आएगा मेरे पास। यहाँ से मैं कॉपी इजीली कर सकता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, copy, select the objects, enter, और ज़ीरो कॉमा ज़ीरो से मुझे कितना करना है, forty two point five comma zero. So आप देख लीजिए उस साइड हो गया, और माइनस फोर्टी टू करेंगे तब भी हो जाएगा दूसरी साइड में। ये देखिए दूसरी साइड भी हो गया। नेक्स्ट मुझे क्या करना है, थर्टी सेवन कोमा ज़ीरो, ये देख लीजिए उस साइड भी हो गया, minus thirty seven comma zero इस साइड भी हो गया। ओके, सो मेरे पास पांच स्केचेस आ गए हैं अभी। मुझे सेंटर वाले की तो वैसे ज़रूरत नहीं है, बट मुझे बनाना पड़ा क्योंकि प्लेन्स लेना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। सो मैं इसमें कॉपी कर सकता हूँ, मूव भी कर सकता हूँ स्केचेस को। सो ये मेरे लिए इजी है। ओके, इस तरह से मैं इसे इजी बना सकता हूँ। सो अभी क्या करते हैं, एक्सट्रूड अप्लाई करते हैं। सो इसे रोटेट कर लेते हैं हल्का सा।
ताकि मेरे को ऑब्जेक्ट इजीली दिख जाए। So extrude, select the object, enter, बाहर की तरफ इसे एक्सट्रूड कर देते हैं। अगेन ये वाला स्केच आ जाएगा आपके पास। So extrude, select the object, enter, बाहर वाली तरफ इसे एक्सट्रूड कर देंगे। नेक्स्ट मेरे पास क्या आ जाएगा अभी, अब मुझे अंदर की तरफ एक्सट्रूड करना है। सो मैं पहले एक्सट्रूड कर लेता हूँ, बाद में सब्ट्रैक्ट करूंगा। So E X T enter, select the inner sketch and अब इसे मुझे कितना एक्सट्रूड करना है वो देख लेते हैं पहले। सो 74 से मैं एक्सट्रूड कर रहा हूँ तो कहाँ तक मुझे जाना है, 50 mm तक जाना है। सो 74 से अगर मैं 50 mm माइनस करूँ तो कितना हो जाएगा, 24 हो जाएगा। सो 24 का हाफ कितना हो जाएगा, 12 mm। सो मुझे वन साइड 12 mm एक्सट्रूड करना है। सो मैं इसे 12 mm एक्सट्रूड करके देख लेता हूँ। सो ये उस साइड जा रहा है, मैं माइनस वैल्यू दे के देख लेता हूँ, माइनस ट्वेल्व, ये हाँ माइनस में जा रहा है। Okay, again extrude, select the object, enter, और अब ये 12 mm एक्सट्रूड हो जाएगा। सो मेरी दो बॉडीज अभी एक्सट्रूड हो गई हैं। सो इनको 3D में ऑन करके देखते हैं किस तरह से आएगा। सो मैं इसे कंसेप्चुअल व्यू में देख लेता हूँ अभी। अब इसमें सब्ट्रैक्ट अप्लाई कर लेते हैं। मैं इसे थोड़ा सा रोटेट कर लेता हूँ। S U B enter, select the main object, enter and select the secondary object, enter. So आप देख लीजिए ये आपका कट हो गया, यहाँ से कर्व भी आ गया। अब इसे साइड व्यू से देखेंगे तो आपको यही कर्व दिखेगा। Okay, next extrude, sorry subtract, select the main object, enter and select the secondary object, enter. So आप देख लीजिए ये भी कट हो गया। ओके, अब आप जब भी 3D में काम करेंगे तो ये चीज़ आपको हमेशा फेस होएगी। ओके, सो इसको रिमूव करने के लिए क्या करेंगे, देखिए हिडन स्केचेस हैं, हिडन ड्राइंग है जो वो मेरे पास हाईलाइट हो रही हैं। सो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, कलिंग को ऑन करूँगा। सो कलिंग जब मैं ऑन करूँगा तो आप देखिएगा कि जो मेरी हिडन ऑब्जेक्ट्स हाईलाइट हो रही थी वो ऑफ हो गई हैं। सो मैं इजीली काम कर सकता हूँ। सो जब भी आप 3D में काम करेंगे तो कलिंग को ऑन जरूर कर लेना। ओके, सो आपको ईजी रहेगा। सो आप देखिए अभी मेरे पास एक्स्ट्रा पार्ट हाईलाइट नहीं हो रहा है। ओके, पहले प्रॉब्लम आ रही थी, अब नहीं आ रही है। सो इस तरह से आप इसको सॉर्ट आउट कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट मेरे पास क्या है अभी, सो मैं इसे क्या कर लूंगा, एक्सट्रूड या फिर प्रेस पुल भी कर सकता हूँ। So press pull, select the object. ये देखिए उसने क्या किया, सिर्फ इतना सा एरिया ही काटा, उसने अंदर का एरिया नहीं काटा। क्यों? उसका रीजन ये है कि मेरे पास ये अलग-अलग पार्ट्स हैं। सो फ्रेंड्स, AutoCAD के अंदर क्या है, जब भी आप AutoCAD के अंदर 3D drawings बना रहे हैं तो उसमें यूनियन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है। मैंने एक कॉमन रॉड बनाई थी जो कि सभी को कट कर देती, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, सभी को यूनियन करना पड़ेगा। ओके, तो यूनियन के लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे इससे पहले मैं बैक चला जाता हूँ, मुझे प्रेस पुल दोबारा करना पड़ेगा और उसके लिए सबसे पहले मैं यूनियन भी कर लूँगा। So union, select the main object and select the other objects also. So आप देखिए ये भी अलग आ रहा है और ये भी अलग आ रहा है, तो इन दोनों को एक ही ऑब्जेक्ट बना देते हैं। तो आप देखिए एक ही ऑब्जेक्ट सिलेक्ट हो रहा है अभी। ओके, सो अब मैं अगर इसको एक्सट्रूड करूं या प्रेस पुल करूं तो ये कंप्लीट हो जाएगा। सो प्रेस पुल पहले अप्लाई करके देखते हैं। Select the object and so आप देखिए ये चीज़ आपकी कट हो गई है। सो इस तरह से फ्रेंड्स आप इसे बना सकते हैं। तो अभी आपका ये पिस्टन जो है कंप्लीट हो चुके हैं। तो सेंटर वाले स्केच को आप चाहे तो डिलीट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। प्रेस पुल का एक और फंक्शन है, जैसे हम एक्सट्रूड कर रहे हैं या सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो वो एक ही बार में अप्लाई होता है। सो प्रेस पुल में क्या है, आप उसे मल्टीपल टाइम्स यूज कर सकते हैं। ओके, सो फ्रेंड्स इस तरह से आपका पिस्टन ये कंप्लीट हो जाएगा, तो आप इसे बना सकते हैं। ओके, और इसे अगर आप थोड़ा सा रियलिस्टिक व्यू दे दें तो ज़्यादा अच्छा दिखेगा। ओके, मेटेलिक व्यू दिखेगा। और इसमें अगर आप मल्टीपल व्यूज़ देखेंगे तो इस तरह से आपको ये दिख जाएगा। फ्रंट व्यू से इस तरह से, टॉप व्यू से इस तरह से दिख जाएगा, साइड से और राइट प्लेन से इस तरह से दिख जाएगा। सो फ्रेंड्स इस तरह से आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। I hope आपको ये ड्राइंग अच्छे से समझ में आ गई होगी किस तरह से आपको पिस्टन डिजाइन करना है। सो फ्रेंड्स इसको प्रैक्टिस कीजिए, ट्राई कीजिए, डाउट आता है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। Okay, thank you.